हेलो एब्रीवन, वेलकम टु माई चैनल, कैसे हैं आप, I hope आप सभी अच्छे होंगे तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IIT भुवनेश्वर की इंडियन इंस्टिट्यूट अफ टेक्नोलोजी भुवनेश्वर इनकी तरफ से इन्वाइट केगे हैं अप्लिकेशन्स फॉर पीएच्डी अंडर विश्वेश्वर ये फेलोशिप स्कीम तो उसी को हम उसी नोटिफिकेशन को हम इस वीडियो में डिसक्स करेंगे तो सबसे पहले आप इनका उफिशल वेबसाइट पे विजिट करेंगे जो कि है iitbbs.ac.in स्क्रॉल करने के बाद यहां पे आप एक उप्शन देख पाएंगे न्यूज अन अप्डेट्स में इसी ओप्शन पर क्लिक करना है डेडिकेटेड पोर्टल उपन होगा इसका लिगा आपको डिसक्शन में मिल जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं इसमें स्पेसिफिक एरियाज हैं यह वाले इनी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं अगर पढ़ लिजेगा अगर एलिजिबल ने तो अप्लाई कर दीजेगा एक बार फॉर्म समेट होने के बाद ना अल्टर होगा ना रिसमेट आप कर सकते हैं तो वह जिस्ट वन ताइम यू किन अप्लाई राइट और वापस से प्लाई ने कर सकते अप्लाई करेंगे तो लेटेस्ट वाला काउंट होगा ऐसा होता है यहां पर नहीं है लास्ट डेट इस फिफ्ट ऑफ ऑक्टूबर यहां पर क्लिक करके यहां पर क्लिक करके यह रिजिस्टर लॉग इन करें लें सेकेंड ऑप्शन है आप एक सांपल फॉर्म को भी चेक कर सकते हैं अलग अलग ऑप्शन से आप इन्हें देख सकते हैं यह डिरेक्ली स्क्रॉल करके देख सकते हैं तो यह तरह स्टेरिया थीक है जो अवेलिबल हैं क्राटेरिया की बात करें तो देखिए एक स्ट्र ग्राइबल होना चाहिए इस साथ में गेत होना चाहिए या फिर भी बीट्री तो जो सरस्ट्र ग्लास्स में यह रूल होता है आया ईएटी बुगनेश्षवर में डाट बांकी जो टैं ट्वैल्ग यूजी पीजी ऑसा होता है तो सारे में आपके 60% marks या 6.5 CGPA हो एक किसी एक्जाम में relaxation आपको मिल सकता है ठीक है बट येस ये थी requirement इसके बाद minimum qualifying degree क्या हो सकती है तो देखिए mtech, ms, m e हो सकती है या msc engineering या फिर btec, b e, bsc ओके next यहाँ and bsc engineering राइट ये है gate net के discipline तो अगर आप electrical engineering के लिए apply कर रहे हैं तो ये disciplines है CAC के लिए ये हैं EC के लिए ये वाले हैं mechanical के लिए obviously mechanical then selection processes तो देखिए अगर आप shortlist होते हैं तो return and interview के आपको call जाएगा selection 40 60 का ratio है 40% weightage है return का 60% interview का है बाकी accordingly जो cutoffs हैं वो सब आपको बाहन में पता चलेंगी and वो candidate जो इस scheme के under register होंगे उन्हीं को सिर्फ financial support मिलेगा तो आप एक बार देख लीजेगा इस scheme का जो rules वगरा है उन्हें भी देख लीजेगा ठीक है apply करने से पहले हो सकता है कुछ specific requirement हो अगर उसे fulfill के under होगा ठीक है तो येस बाकी application fees रुपीज 500 फो जेन्रल ये डब्लो एस ओबसी candidates and 250 फोर स्टीप डबलीजी candidates okay after that जो भी female candidates हैं वो exempted हैं आप किसी भी category के हो आपको पेविंट नहीं करना है okay after that यहां पर आप पुछ useful points है अगर आप apply कर रहे हैं तो online ही पूरा process है online ही apply करना है hard copy नहीं बेजनी है and please इन सब भी points को पढ़ लीजे क्या dimensions होंगे क्या size होगा यह सारे चीज़ें यहां पे mention की गई है अगर आपको कोई issue है तो आप मुझे बता सकते है comment section में जो format है sponsorship certificate का वो आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो yes वांकी देखिए यह जनरल भी यहां पे rules वगेरा लिखे होंगे तो इसलिए एक बार scheme के जो rules है उन्हें पहले follow करिएगा उसके बाद यहां पे अगर आपको लगता है कि मतलब difference है दोनों में आप confused है तो आप इन्हें mail भी कर सकते हैं so new registration यहां से कर सकते हैं then login then contacts का option है so contacts पे click करते हैं देखते हैं आप क्या है information so yes यह है contact details यहां पे आप देख सकते हैं admissions related information academic section then ARP team for technical issues and last account section ठीक है तो देख लीजेगा कोई बीशु है तो contact कर लीजेगा सबसे important बात email ID जो भी यूज में हो पही आप यहां पे रखिएगा फिल करिएगा विगद आप change नहीं कर सकते तो सारी information सिर्फ एक email ID पर जाएगी जो कि आप फिल करेंगे तो अगर वो loss और आजन की password नहीं आदेया कुछ भी हो जाता है तो उस case में आपको information कोई नहीं मिल पाएगी तो please email ID जो भी working है उसी को डालेगा and I think yes that is it for today यह था आड़ी पर निक्षर से related update I hope video helpful लगा होगा please this to share कर दीजेगा चैनल को subscribe के लीजेगा and yes thank you so much for watching this video